राइस का fortification rice mill में ही किया जाएगा, जिससे प्रक्रिया कॉस्ट इफेक्टिव भी होगी और व्यवहारिक भी होगी। प्रथम चरणों में PM POSHAN और ICDS योजनाओं के अंतर्गत अब सभी आंगनबाड़ियों में और सभी विद्यालयों में मध्याह्न भोजन के लिए fortified rice की आपूर्ति की जाएगी। द्वितीय चरण में मार्च 2023 तक 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स, 250 हाई बर्डन डिस्ट्रिक्ट्स में नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में के अंतर्गत आने वाले राशन दुकानों पर आपूर्ति किए जाने वाले चावल तथा अन्य कल्याण योजनाओं के अंतर्गत आपूर्ति किए जाने वाले चावल का शत प्रतिशत fortification सुनिश्चित किया जाएगा। तृतीय चरण में मार्च 2024 में आगे सभी राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में सभी जिलों में राशन में चावल व अन्य कल्याण योजनाओं के तहत fortified चावल की आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। इस प्रकार नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट व अन्य सभी कल्याणकारी योजनाओं में जो वितरित किए जाने वाले चावल का शत प्रतिशत fortification सुनिश्चित किया जाएगा। जो बड़ी बात यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो आर्थिक मामलों की ये मंत्रिमंडलीय समिति में निर्णय किया है कि इस योजना पर मार्च 2024 तक 4,270 करोड़ रुपया खर्च होगा और इसका शत प्रतिशत व्यय जो है वो भारत सरकार यानी कि मोदी सरकार ही करेगी।